Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. कैसे हैं आप? आज मंडे को बात करेंगे म्यूचुअल फंड के एक टॉपिक की, और टॉपिक तो आपको पता चल ही गया होगा। तो एक बैलेंस एडवांटेज फंड्स, राइट, ये बैफ, इसका बहुत एडवर्टाइजमेंट चल रहा है आजकल, राइट। तो इसके बारे में इनका, इसमें जो, जो सबसे बड़े फंड्स हैं एचडीएफसी का और आईसीआईसीआई का बैफ, इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है। बहुत सारे लोग हमसे क्वेश्चन पूछते हैं, सर एचडीएफसी में डालूं, आईसीआईसीआई में डालूं, दोनों अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, दोनों बहुत क्या कहते हैं पुराने फंड्स हैं, बहुत बड़ा एसेट अंडर मैनेजमेंट वाले फंड्स हैं, तो किस में डालूं? अगर इनमें से एक चूज करना है तो डिफरेंस क्या है इनमें और कैसी अलग-अलग स्ट्रैटेजीज और बहुत डिफरेंट अप्रोच वाले ये दोनों फंड्स हैं, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। स्टार्ट करने से पहले रिपब्लिक, हैप्पी रिपब्लिक डे आने वाला है हमारा, ठीक है, तो उसके लिए Republic coupon code we have launched, 55% discount आपको मिलेगा ऑन फंडोमीटर, जहां से ये सारा data I am going to get, और आपको जो भी शो करेंगे सब डेटा फंडोमीटर से ही है, बहुत डिटेल में बात करेंगे इस बारे में। तो फंडोमीटर पे 55% डिस्काउंट you get, जिसपे हमारे 500 plus mutual funds we have rated, और बहुत detail information, as I always say कि इससे अच्छा mutual fund research platform India में तो अवेलेबल नहीं है फॉर श्योर, ठीक है। वो आपको जब आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। आप वैसे भी फ्री में भी चीज़ें इन्फॉर्मेशन देखोगे तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ मिलेगी जो आपको लगेगा यार ये कहीं नहीं मिलता है, ठीक है। तो उस पर 55% डिस्काउंट है फंडोमीटर पे। अगर आप मॉडल पोर्टफोलियोज लेंगे या स्टॉकोमीटर लेंगे तो भी आप डिस्काउंट जो है ज़्यादा भी कर सकते हैं। और साथ में ई लर्निंग कोर्स, जो हमारा म्यूचुअल फंड का एक ई लर्निंग कोर्स भी है, I think almost 10 hours का, जिसमें बहुत डिटेल में म्यूचुअल फंड को एक्सप्लेन किया है, म्यूचुअल फंड के कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन किया है, तो वो भी कंप्लीटली आपको फ्री मिलता है विद that discount. तो उसको यूज़ करना मत भूलिएगा। नीचे सारा डिटेल जो है कमेंट सेक्शन में हमने डाला हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी डाला हुआ है, और आपको दिख भी रहा होगा, आपको investyadnya डॉट इन वेबसाइट पे जाइए। स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो है दोनों फंड्स काफ़ी पुराने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आईसीआईसीआई का जो फंड है वो almost I think 17 years old है, 16 ईयर्स ओल्ड है, और HDFC balanced advantage fund तो बहुत पुराना है, मतलब one of the oldest funds में से है, राइट। ऑलमोस्ट 30 ईयर्स हो गए, 30 ईयर्स होने वाले हैं, 29 ईयर्स हो गए हैं उसको, ठीक है। बहुत बड़े फंड्स हैं। एज I said, HDFC का जो फंड है वो ऑलमोस्ट 51,000 करोड़ रुपए का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, और आईसीआईसीआई का 44,000 करोड़ एसेट अंडर मैनेजमेंट है। नंबर वन is मतलब बैफ कैटेगरी में या फिर इवन हाइब्रिड कैटेगरी में I think number 1 fund है एचडीएफसी, और आईसीआईसीआई नंबर 2 है इन 44,000 करोड़ के साथ, राइट। अब सिंस इंसेप्शन जो है 18% रिटर्न दिए हैं बैलेंस एडवांटेज फंड ने, लेकिन 94 के से है इंसेप्शन, ठीक है। और यहाँ पे 11% दिए हैं क्योंकि 2006 से स्टार्ट किया है, तो ऑब्वियसली इंसेप्शन डेट अलग है तो कंपेरेबल, कंपेरेबल नहीं है।
fund managers की बात करें तो आईसीआईसीआई के जो fund manager है Naren Sankaran, he is a stalwart in the industry, we know very well, ठीक है, सीआईओ हैं आईसीआईसीआई के और मतलब माने जाते हैं इस पूरी कैटेगरी को डेवलप करने के लिए, स्पेशली इन हाइब्रिड कैटेगरी में ही is known person, वो बहुत बात करते हैं इस बारे में, तो he is the fund manager. And HDFC क्या जो fund manager थे पहले थे प्रशांत जैन, ठीक है, again a very very big stalwart, but he has left now I think in July 2022। और अभी जो है जो लीड करते हैं I think Gopal Agarwal basically equity component देखते हैं, he has started looking at this, but the fund management team is very new, right. जुलाई से काफ़ी नई टीम जो है ये फंड मैनेज कर रही है और उसमें हम चेंजेस भी देखेंगे उनकी अप्रोच में, कैसे जुलाई के बाद इस फंड की अप्रोच भी थोड़ी चेंज हुई है जब से fund manager चेंज हुआ है, ठीक है। तो ये सारा कंपैरिजन बेसिक था। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपैरिजन में आता है कि asset allocation, क्यों बैफ होता क्या है आपको पता है ना, balanced advantage fund का कॉन्सेप्ट ये है कि जो fund manager है वो equity allocation चेंज करता रहता है, it's a hybrid fund, ठीक है, but equity allocation based on the market condition वो चेंज कर सकता है फ्रॉम जीरो टू हंड्रेड परसेंट, मतलब बाय लॉजिक या बाय थॉट प्रोसेस वो इस कैटेगरी है ये, ठीक है। और इसमें चेंज होता भी है, मतलब अगर हम सारे बैफ जो आजकल देखें तो काफ़ी ज़्यादा फंड मैनेजर्स चेंज करते रहते हैं। और मतलब अभी जो है रिसेंटली इवन HDFC जो कि पहले चेंज नहीं करता था इतना ज़्यादा, बट उन्होंने भी अभी चेंज करना शुरू किया है। अब आप कहोगे टैक्सेशन कैसे होता है फिर इक्विटी का? इक्विटी का टैक्सेशन वो रखते हैं मोस्टली बैफ्स, क्यों? क्योंकि अदरवाइज वो बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाएगा ना कि हर इस साल तो डेट का, अगले साल एसडी मतलब इक्विटी का, तो वैसा कॉम्प्लिकेशन नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं वो equity allocation अगर कम है, मान लो थर्टी फोर्टी परसेंट ही लेना है, तो रेस्ट वो आर्बिट्राज का एलोकेशन ले लेते हैं, ठीक है, जो आर्बिट्राज फंड्स का, ठीक है, जो ऐसे आर्बिट्राज का एलोकेशन है जो इक्विटी का ही माना जाता है टैक्सेशन पर्सपेक्टिव से, लेकिन डेट जैसे रिटर्न देता है, मतलब एक लिक्विड फंड जैसे रिटर्न देता है, तो उस तरह से वो इक्विटी का टैक्सेशन मैनेज करते हैं। तो इस तरह से इन्होंने भी किया है। अब आप यहां पर देख सकते हैं HDFC Balanced Advantage Fund का एलोकेशन कैसा है, ठीक है ना। तो अभी वो 63% का प्योर equity allocation है, 5% डेरिवेटिव्स, राइट, जो मतलब मैंने बताया कि आर्बिट्राज वाला जो होता है उसका एलोकेशन है, 24% डेट है, बाकी 8% कैश है इनके पास, ठीक है। इस तरह से करंटली है। लेकिन आप हिस्ट्री देखेंगे तो जो मतलब 2017 से पहले तो ये काफ़ी ज़्यादा एक आ, मतलब अच्छा खासा इक्विटी एलोकेशन 80-90% का इक्विटी एलोकेशन रखता था, बट आफ्टर जब ये कैटेगरीज क्लियर हुई और ये बैफ में गया, उससे पहले HDFC Prudence fund था, ठीक है, तो उस टाइम पे एक हाइब्रिड था बट काफ़ी ज़्यादा हाई इक्विटी हाइब्रिड था, बट आ, उसके बाद जब ये BAF में आया, जब भी एटी, सेवेंटी, एटी परसेंट का एलोकेशन इक्विटी में रखा इसने कंसिस्टेंटली, लेकिन लास्ट अभी एक साल से एलोकेशन कम हुआ है, majorly after I think Prashant Jain जो चेंज किया, तो यहाँ पर ये फर्स्ट चेंज हमें दिखा कि इक्विटी एलोकेशन अभी डाउन गया है, ठीक है। पहले जो कभी 75 से कभी नीचे गया ही नहीं था, वो अब लास्ट एक साल में 63, 63 पे चल रहा है।
तो ये fund manager change का मेरे को लगता है इंपैक्ट है, ठीक है। और ऑन अदर साइड अगर हम आईसीआईसीआई का देखें तो ICICI has been changing the equity allocation majorly between 35 से 50, 35 से 50 के बीच में इक्विटी एलोकेशन रखते हैं, ठीक है। और अभी 35 पे है, वन ऑफ द लोवेस्ट पे है, बट अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम 50 तक वो देखे लेके जाते हैं इक्विटी एलोकेशन को। तो इक्विटी एलोकेशन पर्सपेक्टिव से क्लियरली HDFC has been, अभी चेंज हुआ है, आगे क्या चेंज करेंगे let's see, नई फंड मैनेजमेंट टीम है, बट अभी तक they have a higher equity allocation, ठीक है। तो इसीलिए हायर रिस्क और रिटर्न अगर मिल सकते हैं, अगर इक्विटी ने अच्छा किया तो रिटर्न भी अच्छा ही देगा वो। बट आईसीआईसीआई जो है वो लोअर इक्विटी एलोकेशन है, लोअर रिस्क है उसकी वजह से, और हमें ये रिस्क प्रोफाइल में देखेंगे हम क्लियर कंपैरिजन में कि ये लोअर है, ठीक है। और अच्छा खासा एलोकेशन वो जो कवर करने के लिए इक्विटी का टैक्सेशन रखने के लिए वो बाकी 31 पर 28% वो आर्बिट्राज वाली जो क्या डेरिवेटिव कैटेगरी जो होता है उसमें इन्वेस्ट करते हैं, सो that ये Invesment जो है ये देती डेट जैसे रिटर्न है, बट एज I said कि ये इक्विटी की तरह मानी जाती है, सो that 65 से ऊपर रहे, ठीक है। तो इस तरह से ये मैनेज किया है आप। अभी ये they are the lowest 35% पे है करंटली, ठीक है, और ये 63% पे है, तो आप समझ सकते हैं कि इक्विटी एलोकेशन HDFC का ज्यादा है, ठीक है, तो क्लियर रिस्क ज्यादा है। अब टॉप स्टॉक होल्डिंग्स अगर हम बात करें, राइट, तो सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि fund manager change का ये डिफरेंस देखेंगे। आपको पता है कि प्रशांत जैन जी बहुत ज़्यादा बात की जाती थी कि he is very pro PSUs, PSUs में बहुत पैसा डालते हैं और उसकी वजह से उनका परफॉर्मेंस भी कुछ साल तक अच्छा नहीं रहा, but PSUs have done very well in last one year, तो वो परफॉर्मेंस अच्छा आया, तो वो यहाँ पर दिख भी रहा है आपको। एस, एस बी आई में अभी भी 5.1% एलोकेशन है, जबकि काफ़ी रिड्यूस हुआ है। As I said, maybe because of the new fund managers, you can not be sure, but it's majorly because of that it seems, ठीक है, तो वो कम हुआ है। HDFC Bank, ICICI, Coal India में भी थोड़ा कम किया है, ज़्यादा नहीं किया है। NTPC again, uh, PSU, ठीक है, उसमें भी एलोकेशन कम किया है लास्ट ईयर से, ठीक है। तो ये इस टाइप का एलोकेशन है और this is how it has, but it again it is very very long allocation, right, clearly buy and hold strategy, very very long allocations in the stocks आपको यहाँ पर दिखेगा। 123 स्टॉक्स हैं अभी फंड के पास, 123, वेरी वेरी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो। अभी ऑब्वियसली बड़ा भी है, 50,000 करोड़ का फंड है, तो उसमें ज़्यादा तो होना ही एक्सपेक्टेड ही था, लेकिन 123 is very high, I think, क्या कहते हैं एलोकेशन जो नंबर ऑफ स्टॉक्स हैं, तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, ठीक है, वो समझने की बात है। आईसीआईसीआई वहाँ पर अगर हम देखें तो again very long term oriented, Reliance, ICICI bank, Infosys, HDFC, ये सब इनके, और SBI again top 5 stocks में से है। 70 स्टॉक्स हैं करंटली इनके पास, फिर भी मेरे को रैशनल ठीक लगता है, 45,000 करोड़ का फंड है ये भी, तो ज़्यादा एक्सपेक्टेड ही है, ठीक है, बट, uh, 70 स्टॉक्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से they have the allocation currently, ठीक है, ये इनके होल्डिंग्स हैं। तो आपको यहाँ पता चल रहा है यहाँ पर एक सिर्फ एसबीआई एक ही पीएसयू है और यहाँ पर आपको क्लियरली 3 पीएसयू दिखे, एसबीआई, कोल एंड एनटीपीसी, ठीक है। तो डिफरेंट अप्रोच, और ये clearly approach still is coming from the, uh, legacy of Prashant Jain, as I, as I think. आगे ये कैसे कंटिन्यू होती है we have to clearly see.
ठीक है, अब हम रिटर्न्स पे देखते हैं, तो बात करते हैं कि रिटर्न्स कैसे आए हैं। तो अभी एक साल में तो रिटर्न HDFC ने बहुत अच्छे किए, ठीक है, और because of PSU strategy worked for them, एक तो वो है, और ऑब्वियसली उनका इक्विटी एलोकेशन भी ज़्यादा है, ठीक है, तो दोनों चीज़ें, तो वन थ्री मतलब सब में they have beaten the ICICI Pru also और मतलब category average also, but ICICI obviously as I said कि has a significant lower equity allocation, तो हमें ये राइट कंपैरिजन नहीं है अगर हम देखें, ठीक है, बट स्टिल ICICI ने भी कैटेगरी एवरेज को अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं, दस साल में बारह परसेंट रिटर्न दिए हैं विद अगर forty fifty percent allocation in equity, बारह परसेंट रिटर्न और क्या चाहिए, ठीक है, अगर आप उस हिसाब से देखोगे। पाँच साल में भी साढ़े नौ percent return with forty fifty forty five fifty percent equity allocation, और क्या चाहिए। तो उस हिसाब से they have done very well, ठीक है। ये as I said it's not comparable, यहाँ पर अस्सी नब्बे परसेंट का भी एलोकेशन है इक्विटी में और यहाँ पर चालीस पचास परसेंट का, तो कंपैरिजन इज not right, वो बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। ये कैलेंडर में भी आपको दिखेगा कि HDFC balance advantage has done very well in last two years because PSU strategy and overall equity allocation is very high, but जब equity has not done well तो ICICI has done well 2018, 19, 20, तो इक्विटी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, निफ्टी फिफ्टी का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं था, तो ICICI has done well, ठीक है, और उनकी HDFC की PSU strategy was not working at this time, ठीक है, तो at that time these guy worked very well, but जब equity allocation, equity overall has done very well, Nifty fifty ने तीस परसेंट दिया, थर्टी फाइव परसेंट रिटर्न दी, क्योंकि इक्विटी एलोकेशन ही अस्सी नब्बे परसेंट का है टू थाउजेंड सेवनटीन में, अब इनका चालीस पचास परसेंट का है, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये तीस परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकता ना। तो ये क्लियर हमें समझना है कि आप किस में जा रहे हैं, आप गलत कंपैरिजन मत करो कि नहीं नहीं ये तो बैफ है, ये भी बैफ है, ये इतना रिटर्न दे रहा है, वो भी रिटर्न दे रहा है, तो ये ज़्यादा अच्छा है। नो, समझो उसको कि क्या रिस्क प्रोफाइल है, ये बिल्कुल अलग रिस्क प्रोफाइल के फंड्स हैं हिस्टोरिकली। अब आगे as I said I am seeing the change in the strategy for HDFC, अगर बहुत चेंज हो गया, डिफरेंट हो गया तो वो बात अलग है, but this is how it is, right. Rolling में भी आपको यही चीज दिखेगी, राइट। तो वो सेम चीज है, I don't want to repeat, right, कि आप शॉर्ट टर्म में देखो HDFC का बैफ is minus one, उसे नेगेटिव रिटर्न भी दिया है तीन साल में, बट ICICI ने कभी नेगेटिव रिटर्न नहीं दिया। तीन साल अगर आपने होल्ड किया ICICI को, कभी नेगेटिव रिटर्न नहीं आए हैं दस साल में, लास्ट माइनस मतलब वर्स्ट is point four percent और यहाँ पर माइनस वन पॉइंट। तो ये चीज़ हमें समझनी है कि राइट कितना आप किस तरह का आपका होराइजन है, Invesment होराइजन। आप लोवेस्ट फाइव ईयर्स में भी देखोगे तो लोवेस्ट इसके थ्री पॉइंट एट परसेंट, इसके टू पॉइंट सिक्स है, ठीक है। तो लोवेस्ट के हिसाब से देखो तो risk is much lesser in ICICI, आपको यहीं से पता चल रहा है, ठीक है। और दोनों ने इंडेक्स को अच्छे से बीट किया है, मतलब कैटेगरी एवरेज को, सॉरी, ठीक है। तो फंड्स दोनों अच्छे हैं, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें ओवरऑल रिस्क प्रोफाइल, राइट, तो जैसा एज I said कि it is much higher risk. HDFC का बीटा जो है वो वन पॉइंट फोर, वन पॉइंट फाइव का है, ICICI का बीटा जो है वो अराउंड वन, वन पॉइंट वन के आसपास है विद रिस्पेक्ट टू the, मतलब हमारा जो बेंचमार्क हम लेते हैं Yadnya फिफ्टी फिफ्टी का एक, मतलब फिफ्टी इक्विटी फिफ्टी हो, तो उसके रिस्पेक्ट में बता रहा हूँ मैं, तो वो उस हिसाब से उसका beta is much lesser. Standard deviation also is right, सिर्फ इसका फोर्टीन है, latest and it has increased last अभी मतलब कोविड के बाद, but still it is just 13-14, it's very near to category average. और वहीं पर HDFC का standard deviation is very high, it is like almost near to 20, ठीक है, जबकि कैटेगरी एवरेज 12-13 पे है, तो मच हायर रिस्क, ठीक है, इसीलिए वो रिटर्न है। अल्फा जनरेशन जो किया है HDFC ने अभी लास्ट 6-8 महीने में बहुत ज़बरदस्त हुआ है because of PSU strategy working very well, but 2020 2021 was not so good, there was hardly any alpha generation. जबकि ICICI has consistently done alpha generation, but it's very near to the category average. बहुत ज़्यादा extraordinary alpha generation नहीं किया है, just because the equity allocation is lower. Simple हमें समझना है ये चीज़, right. So this is how it is. Even debt के हिसाब से अगर हम देखें, क्योंकि अच्छा खासा डेट एलोकेशन होता है इनमें, तो HDFC, ICICI दोनों का डेट एलोकेशन में मतलब there is very सिर्फ 0.5% we saw ICICI Prudential का डेट जो है ए एंड बिलो रेटिंग का है, मतलब क्रेडिट रेटिंग का सिर्फ 0.5%, तो not much. Overall दोनों का majorly sovereign and triple A rated papers ही ज़्यादा है। रिस्क प्रोफाइल वाइज थोड़ा ICICI का at least just from rating perspective ज़्यादा आ, क्या कहते हैं लगता है क्रेडिट रिस्क, बट अगर हम वही चीज़ मॉडिफाइड ड्यूरेशन में देखें तो they have very low interest rate risk for ICICI Prudential is much lower, they just 0.8 years modified duration और HDFC का 2.3 है, तो मच हायर, ठीक है। And YTM is similar 7.3 7.4 के आसपास सिमिलर YTM पे दोनों काम कर रहे हैं, ठीक है। तो डेट वाइज मतलब I am not worried too much as such, but हमें डिफरेंस फ्रॉम इक्विटी पर्सपेक्टिव बहुत अच्छे से समझना है guys before taking a decision. Clearly आपको समझना है कि ICICI Prudential fund is much lower risk, वो आपको बेंचमार्क के या कैटेगरी एवरेज के आसपास के ही रिटर्न देने वाले हैं, क्योंकि वो 45, 40 टू 50 का एक इक्विटी एलोकेशन लिया है अभी तक historically. As I said it can be changed, but that you have to check regularly कि हाँ भाई ये थॉट प्रोसेस चेंज हो रहा है क्या, तो फिर आप अपने हिसाब से देखो। बट अगर एक हिस्ट्री देखें तो मुझे लगता है, और यहाँ तो fund manager भी सेम है, तो मुझे लगता नहीं यहाँ ज़्यादा चेंज होने वाला है जो मुझे लग रहा है। बट हाँ, HDFC में fund manager चेंज हुआ है and we have seen change, मतलब डिक्रीज इन इक्विटी एलोकेशन हो सकता है ये और हो, तो that we have to check and how that thing impacts और कैसे वो पोर्टफोलियो चेंज होता है। तो HDFC में वो चीज़ आपको बहुत क्लोजली वॉच करनी है, ठीक है। ICICI में I think it's still predictability अपने को फ्रॉम fund manager में is still there, सो वो चीज़ अपने को लगता है मुझे कि वो कंसिस्टेंटली वैसा ही करेंगे। बट बहुत डिफरेंट प्रोफाइल के फंड्स हैं, अकॉर्डिंगली ही उसको आप चूज़ कीजिए। Don't just go for कि भाई एक एक साल के रिटर्न इसके बहुत अच्छे हैं तो ये अच्छा है वो अच्छा है, प्लीज़ don't do that, ठीक है। वो उस हिसाब से you can check. I hope that you like the video. ये सारा data as I said has been taken from investyadnya dot in Fundometer की वेबसाइट से।
You can check the all historical data which I have shown you as well, stocks वगैरह के सब कुछ आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट पे। और 55% डिस्काउंट वो चल रहा है with Republic coupon code, don't miss that. And you can check on model portfolio and Stockometer as well. Have a great time ahead दोस्तों। कुछ कमेंट्स हैं आपको और म्यूचुअल फंड मंडे में क्या चाहिए, किस टाइप की videos you want me to make, तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। Have a great time ahead. जय हिंद।